बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा टॉपिक है Contour feathers के बारे में। Contour feathers के पास लॉन्ग सेंट्रल शाफ्ट है और ब्राउड फ्लैट vane है, जो कि इसके जो है आर्किटेक्चर को या इसके फीचर्स को रिप्रेजेंट करती है। अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखें तो यही सेंटर में एक लॉन्ग शाफ्ट है और एक साइडों पे एक ब्राउड फ्लैट vane स्ट्रक्चर है। अब ये जो शाफ्ट ना, ये दो पार्ट से मिलके बनती है। One is the rachis, second is the calamus. Clear है? rachis और calamus दो पार्ट्स हैं शाफ्ट के। अब जो शाफ्ट का जो होलो बेस है ना, उसको हम लोग किसका नाम देते हैं? calamus का या फिर quill का नाम देते हैं। This is the hollow base of shaft. अब calamus का फंक्शन ये है कि इसने फेदर को जो है वो एंकर किए रखना है, जोड़े रखना है बर्ड की सरफेस के साथ। calamus का क्या काम है? एंकर करना है फेदर को। किसमें एंकर करना है फेदर को? फोलिकल के अंदर। और फोलिकल कहाँ मौजूद है? स्किन की सरफेस के नीचे फोलिकल मौजूद है। फोलिकल में फेदर को जोड़े रखना है किसने? calamus ने, ठीक है, जिसका दूसरा नाम quill भी है। जबकि lateral branch of the rachis, उसको किसका नाम देते हैं? हमने कहा कि एक तो हो गई quill, ठीक है, जिसको calamus का नाम दिया है, और रेस्ट ऑफ शाफ्ट को हम लोगों ने नाम दिया है rachis का। और rachis का फंक्शन ये है कि इसने सपोर्ट प्रोवाइड करनी है वेन्स को। This is the rachis, इसने किसको सपोर्ट प्रोवाइड करनी है? vane को सपोर्ट प्रोवाइड करनी है। अब lateral branch of the rachis, इसको हम लोग किसका नाम देते हैं? barbs का नाम देते हैं। क्लियर है? अगर ये है हमारे पास structure of rachis, this is the structure of the rachis. तो इस rachis के स्ट्रक्चर के अतराफ में क्या मौजूद है? barbs मौजूद हैं। क्या मौजूद हैं? barbs मौजूद हैं। This is the structure of the rachis, और अतराफ में क्या मौजूद है? बार्ब मौजूद हैं। दिस इज इंडिविजुअली हम लोग इसको किसका नाम देंगे? barbs का नाम देंगे। अब ये जो barbs है ना, ये प्राइमरी एलिमेंट है vane आर्किटेक्चर का, बुनियादी जुज है vane आर्किटेक्चर का, डैट इज दी बार्ब। अब हर बार्ब जो है वो कंसिस्ट करती है टेपर्ड सेंट्रल एक्सिस के ऊपर। किस पे कंसिस्ट करती है? टेपर्ड सेंट्रल एक्सिस के ऊपर कंसिस्ट करती है। और इस टेपर्ड सेंट्रल एक्सिस के पास रोज मौजूद है स्मॉलर barbules की। क्या मौजूद है? रोज मौजूद है स्मॉलर barbules की, ठीक है। अब यहाँ पे जो एक बार्ब है ना, उसका स्ट्रक्चर मैं आपको यहाँ पे दिखाने लगी हूँ। दिस इज द rachis, ठीक है, ये हमारे पास किसका स्ट्रक्चर है? rachis का स्ट्रक्चर है। और here is the ramus, this is the ramus, this is the ramus. ये किसका स्ट्रक्चर है? यहाँ पे लिखा हुआ है ramus का स्ट्रक्चर है। This is also the structure of the ramus.
ईच बार्ब, हर बार्ब ने कंसिस्ट करना है टेपर्ड सेंट्रल एक्सिस के ऊपर, ठीक है। This is the barbule. ये किसका स्ट्रक्चर है जी? ये बारब्यूल का स्ट्रक्चर है, बारब्यूल का स्ट्रक्चर है। Here is the also the structure of the barbule, ठीक है। अब इनके पास एक क्या मौजूद है? मैंने ये कहा कि ये, ये बेसिकली क्या है, टेपर्ड सेंट्रल एक्सिस है, उनके पास रोज ऑफ स्मॉलर barbules हैं, क्लियर है, जो कि दोनों साइडों से निकले हुए हैं। अब ये barbules के पास क्या मौजूद है? सिंगल सीरीज ऑफ सेल्स मौजूद है, ठीक है। और इस तरह से है बेसिकली हुक लाइक भी कुछ होते हैं और कुछ जो है वो सिंपल भी होते हैं, कुछ इलेबोरेट भी होते हैं। ये इंटरलॉकिंग जो अरेंजमेंट इनकी होगी ना, ये हेल्प करेगी कि ये आपस में जुड़े रहें, क्लियर है। ईच बार, हर बार कंसिस्ट करती है टेपर्ड सेंट्रल एक्सिस के ऊपर, ठीक है। और इन टेपर्ड सेंट्रल एक्सिस के पास क्या मौजूद है? रोज ऑफ स्मॉलर barbules मौजूद हैं, जो कि इनके दोनों अतराफ से निकल रहे हैं। अब barbules किस पे कंसिस्ट करते हैं? ये सिंगल सेल्स पर की सीरीज के ऊपर कंसिस्ट करते हैं, जो कि एंड टू एंड जो है वो एक दूसरे के साथ लिंक्ड हैं। ये सेल्स जो है ना, सिंगल सेल्स, ये सिंपल भी हैं, ठीक है, कुछ इलेबोरेट हैं और कुछ हुक लाइक हैं, और किसी ने प्रोजेक्शंस को बियर किया हुआ है, उन प्रोजेक्शंस का नाम बार्बीसल्स है। उन प्रोजेक्शंस का क्या नाम है? बार्बीसल्स है। क्लियर है? यहाँ मैंने आपको किसका स्ट्रक्चर दिखाया है कि this is the hook like जो स्ट्रक्चर है ना, this is the barbicels. Barbicels help करती हैं कि ये आपस में क्या रहें, ये इंटरकनेक्टेड रहें। This is the rachis and here is the structure of the ramus. और ramus के पास क्या मौजूद है? ramus के पास जो है, ramus बेसिकली एक खुद टेपर्ड सेंट्रल एक्सिस है, जिसके पास जो है वो कुछ सिंगल सेल्स मौजूद हैं, that is the barbules. और barbules में कुछ फर्दर स्ट्रक्चर सिंपल भी हैं, ठीक है, कुछ इलेबोरेट है और कुछ हुक लाइक है। This is the barbule. Clear है? अब हम लोग अगर हम देखें तो बेसिकली तीन चीज़ों से मिलकर जो है ना वो barbs की कंपोजिशन हुई है। वो तीन चीज़ें कौन कौन सी है जी? बार्ब की कंपोजिशन में क्या आई? First of all ramus, ramus plus barbicels, barbicels and the third structure is the barbule, barbule. इन तीनों की मलाप से बार्ब की कंपोजिशन होती है, बार्ब मिलकर बनता है। क्लियर है? ramus की बात करें तो हमने क्या कहा, ramus जो है each barb consist of tapered central axis, ठीक है, जिसके पास रोज ऑफ स्मॉलर barbules मौजूद हैं, रोज ऑफ स्मॉलर barbules मौजूद हैं। और barbules में भी कुछ ऐसे हैं जिन पे हुक लाइक स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं जो कि हेल्प करते हैं इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट में, डैट इज दी बार्बिसल्स। इसको किसका नाम दिया हुआ है? बार्बिसल्स का नाम दिया हुआ है। अब यहाँ पे जी मजीद देखें जी, बार्ब और barbules ने मिलकर क्या करना है, इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट करनी है, लेकिन फ्लेक्सिबल प्लेनर सरफेस पे ये प्रोवाइड करेंगे। ईच vane, ये जो हर जो vane है ना, each vein typically body feather को रिप्रेजेंट करती है। इसका मकसद ये है कि इसने इंसुलेशन को प्रोवाइड करना है। क्या प्रोवाइड करना है? इंसुलेशन को प्रोवाइड करना है। Each vane of a typical feather ने क्या प्रोवाइड करना है? Hidden fluffy basal body part. Fluffy का मतलब होता है लाइट और सॉफ्ट एरी स्ट्रक्चर, ठीक है। Each vein of a typical body feather form hidden fluffy basal part. इसका मकसद ये है कि इसे इंसुलेशन प्रोवाइड करनी है ताकि जो है कोहेसिव आउटर पार्ट जो है वो रिप्रेजेंट हो सके, जिसका जो है बहुत ज़्यादा फंक्शंस हैं। कोहेसिव आउटर पार्ट के वैरायटी ऑफ फंक्शंस हैं। क्लियर है? अब बात कर लेते हैं बारब्यूल के हवाले से। बारब्यूल जो है ना barbs के ऊपर, barbules ऑन द barbs, वो barbules जो कि barbs से मौजूद होते हैं वो बॉडी फेदर की बेस पर लॉन्ग हैं, थिन हैं और फ्लेक्सिबल हैं। क्या है जी? लॉन्ग है, थिन है, फ्लेक्सिबल है। Contour feather में हम लोगों ने ये देखा कि इसकी जो rachis है वो लॉन्गर है बनिस्बत लॉन्गेस्ट बार्ब की। क्लियर है? Barbule on the barbs at the base of the body feather. Body feather की बेस पर जो बार्ब है वहाँ पे जो barbules हैं वो कैसे होते हैं? लॉन्ग हैं, थिन हैं और इसके साथ साथ फ्लेक्सिबल हैं और इनके पास बार्बिसल्स नहीं होते, but do not have barbicel. इनके पास क्या मौजूद नहीं होते? बार्बिसल्स नहीं मौजूद होते। अब इनके जो सिमिलैरिटी है ना वो थिन फ्लेक्सिबल पेरेंट बार्ब है जो कि क्रिएट करते हैं एक डोनी पल्मोलियस फेदर टेक्सचर को, ठीक है। अब इनके पास क्या मौजूद है? Barbules तो मौजूद हैं, barbules लॉन्ग, थिन और फ्लेक्सिबल हैं, लेकिन बार्बिसल्स नहीं मौजूद। इस वजह से इन्होंने क्या क्रिएट करना है? इन्होंने डोनी फेदर को क्रिएट करना है, जिसको हम लोगों ने पल्मोलिशियस टेक्सचर का भी नाम देते हैं। क्लियर है?
ये देखिए जी, अगर हम लोग यहाँ पे देखें ना कि काउंटर फेदर की बात करें तो ये हम लोगों ने कह दिया ये शाफ्ट है, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने कह दिया था this is the structure of the pennaceous barb. ऊपर वाला स्ट्रक्चर कौन सा है? पेनेशियस बार्ब का स्ट्रक्चर है, लेकिन नीचे वाला जो है ना इरेगुलर, जो बेतरतीबा सा एक स्ट्रक्चर था, that is the pulmolannaeous barb. इसी स्ट्रक्चर की बात हो रही है कि इसके अंदर बार्बिसल्स तो मौजूद नहीं होते, लेकिन अगर हम बात करें barbules की तो वो थिन है, लॉन्ग है, फ्लेक्सिबल है। क्लियर है? This is the structure of the pennaceous barb, pennaceous, pennaceous barb, ठीक है। This is the structure is the पल पल्मोलेशियस बार्ब, ठीक है। ये पिनेशियस है और ये पल्मोलेशियस बार्ब है। तो इन दोनों की कंपोजिशन से किसकी फॉर्मेशन होती है? काउंटर फेदर की होती है फॉर्मेशन। अब ये जो vane का जो आउटर पार्ट है ना वो फर्मली टेक्सचर्ड होता है। ये क्या होता है? फर्मली, मजबूती के साथ इसका टेक्सचर होता है और टाइटली इंटरलॉकिंग होता है। That is the pennaceous structure. इसको किसका नाम देते हैं? पेनेशियस स्ट्रक्चर का नाम देते हैं। This is the upper part is the pennaceous barb and the second part is the pulmollaceous barb. Clear है? अब कोहेसिव जो स्ट्रक्चर होता है ना आउटर vane का, कोहेसिव स्ट्रक्चर किसका? आउटर vane का, उसने एक इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट को शो करना होता है पेनेशियस barbules में। इसमें पेनेशियस barbules में इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट का जो स्ट्रक्चर है ना वो बहुत ही अहमियत का हामिल है। किसके लिए? कोहेसिव स्ट्रक्चर के लिए, ठीक है। ये जो पेनेशियस barbules हैं इन्होंने किस में हेल्प करनी है? इंटरलॉकिंग, that is here जो मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया कि rachis है, ramus है, फिर barbules हैं, barbules के साथ बार्बिसल्स हैं, ठीक है। तो ये जो इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट है ना ये अपर पार्ट पे होनी है, that is the pennaceous barb, ठीक है। लेकिन अगर जो नीचे वाला पार्ट ना पल्मोलेशियस बार्ब, इसके अंदर बार्बिसल्स नहीं मौजूद, और जब बार्बिसल्स नहीं मौजूद तो इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट नहीं होगी। क्लियर है? ऊपर वाला स्ट्रक्चर जो है जो कोहेजन प्रोवाइड करेगा, ठीक है, कोहेसिव स्ट्रक्चर होगा, जबकि नीचे वाला स्ट्रक्चर क्या होगा, वो कोहेसिव स्ट्रक्चर नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर जो है इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट नहीं है। क्लियर है? नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कि कुछ जो है ना वो टाइटली इंटरलॉकिंग होते हैं, जैसे कि हम लोगों ने पेनेशियस स्ट्रक्चर हम लोगों ने कहा, कोहेसिव स्ट्रक्चर जो होता है ना आउटर vane का, वो बेस करता है किस पर? इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट के ऊपर बेस करता है। किस पर बेस करता है? इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट पर बेस करता है।
नेक्स्ट है जी बार्बिसल्स। बार्बिसल्स होते हैं ना, कुछ वेल डेवलप्ड हुकलेट बार्बिसल्स होते हैं जो कि प्रेजेंट कहाँ पे होते हैं, pennaceous barbules पे होते हैं। ये हम लोगों ने बात कर ली। ये जो barbules होते हैं ना, ये डिस्टल साइड ऑफ barb होते हैं जो कि Feathers में क्या प्रोवाइड करते हैं, ग्रिप, के वो आसानी से ग्रिप हासिल कर लें। क्या कर लें, ग्रिप हासिल कर लें। वो barbules जो कि barb की डिस्टल साइड पे मौजूद होते हैं, those barbules that are present on the distal side of the barb, इनका मकसद क्या होता है जी, इन्होंने ग्रेस प्रोवाइड करनी होती है ताकि जो है वो आसानी से जो है इनकी जो है वो आपस में अरेंजमेंट हो सके। अब जो साइडवेज है ना, from the base of the feather, उनके पास Barbicel मौजूद होते हैं जिनका मकसद क्या है, उन्हें ग्रेस्प करना होता है नेक्स्ट हायर इनर barbules को जो कि एडजेसेंट barbs में मौजूद होते हैं, जो कि मैं आपको ऑलरेडी ही इसका दिखा चुकी हूँ, लेकिन ये थ्योरी के फॉर्म में लिखा हुआ है। अब इन टर्न देखें ना तो बार्बिसल्स के पास क्या मौजूद है, स्लाइट लेटरली भी मौजूद है जो कि नेक्स्ट barb के साथ जाके जुड़ते हैं और वो इस बात के जिम्मेदार होते हैं कि कोहेजन के साथ साथ फ्लेक्सिबिलिटी भी प्रोवाइड की जा सके। और फ्लेक्सिबिलिटी कहाँ से मिलेगी, वो पेनेशियस vane की मदद से मिलेगी। कहाँ से मिलेगी, पेनेशियस वेन्स की मदद से मिलेगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं कुछ Feathers में जो है वो सेकेंडरी स्ट्रक्चर भी मौजूद होता है। क्या मौजूद होता है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर भी मौजूद होता है, that is the Aftershaft या फिर आफ्टर फेदर का उसको नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं, Aftershaft या फिर आफ्टर फेदर का नाम देते हैं। The body feather of some birds include secondary structure that is the after feather या फिर Aftershaft. ये बिल्कुल मिरर इमेज होता है। ये क्या होता है, बिल्कुल मिरर इमेज होता है और vane जो है वो अटैच होती है कुछ calamus के साथ। vane कहाँ पे अटैच होती है, calamus के साथ अटैच होती है। पहले हम लोगों ने जब देखा Contour feather में तो calamus बिल्कुल सेपरेट था और vane बिल्कुल सेपरेट थी, लेकिन इस केस में क्या है, एक मिरर इमेज शाफ्ट है और vane जो है वो अटैच होगा किसके साथ, कुछ calamus के साथ vane जो है ना वो अटैच होगी। Barb और बार्ब्यूल स्ट्रक्चर की बात करें ना तो वो Aftershaft का बिल्कुल जो है टिपिकली प्लुमुलेशियस होगा। ठीक है, क्या होगा, कुछ रियर एक्सेप्शंस के साथ क्या होगा, टिपिकली प्लुमुलेशियस होगा। और प्लुमुलेशियस के केस में हम लोगों ने ये देखा था कि बार्बिसल्स नहीं मौजूद, कोई भी इंटरलॉकिंग अरेंजमेंट नहीं है।
और प्राइमरी फंक्शन अगर हम देखें Aftershaft का, तो उसने इन्हेंस करना होता है इंसुलेशन को। किसको इन्हेंस करना होता है? इंसुलेशन को इन्हेंस करना होता है। अगर हम लोग केस देखें टार्मिंग्स का, ठीक है, तो ये टार्मिंग्स बेसिकली क्या है जी, ये ग्रोस है of high cooled alpine habitat में बेसिकली ये रहते हैं। ग्रोस से मुराद ये है कि ये medium to large game bird है, इसकी जो प्लम्ब बॉडी है, ठीक है, और इसको जो फेदर्ड लेग्स होते हैं ना, वो एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर रखते हैं कि आसानी से जो है ना ये कूल्ड इन्वायरमेंट के अंदर रह सकें, वहाँ पर अपनी लाइफ को गुजार सकें। इनके जो मेल होते हैं ना वो लार्जर होते हैं as compare to brightly coloured female की निस्बत, ठीक है। मेल क्या है, लार्जर भी है और ज़्यादा ब्राइटली कलर्ड है as compare to the female, ठीक है। तो इनका स्ट्रक्चर भी अल्लाह पाक ने उसी के मुताबिक बनाया हुआ है कि आसानी से जो है ये कूल्ड इन्वायरमेंट के अंदर एग्जिस्ट कर सकें। टार्मिंग्स को क्या चाहिए होती है, इंसुलेशन चाहिए होती है एक्स्ट्रा, ताकि सर्द में के ठंडे इलाकों में ये रह सके। तो ये जो Aftershaft होती है ना विंटर प्लमेज की, वो हेल्प करती है कि इनको three to fourth as long as the main feather हो सके, यानी कि इनको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो है ना वो इंसुलेशन मिल सके ताकि आसानी से ये जो है वहाँ पर एग्जिस्ट कर सकें। The aftershaft of winter plumage of a ptarmigans are three fourth as long as the main feather. Main feather की, मेन फेदर की तरह ये जो है वो थ्री से फोर टाइम जो है वो लॉन्ग होती है आफ्टर फेदर। जो आफ्टर फेदर होते हैं ना समर प्लमेज के, वो ज़्यादा शॉर्टर होते हैं। विंटर, विंटर प्लमेज के जो Aftershaft होते हैं वो लॉन्गर होते हैं, जबकि समर प्लमेज के Aftershaft क्या होते हैं वो स्मॉलर होते हैं, वो शॉर्टर होते हैं। ये किसके केस की बात की है, टार्मिंग्स के केस की बात की है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मज़ीद फर्दर स्पीशीज़ की देख लेते हैं कि उनमें किस तरह से जो है वो हेल्प होती है कि वो अपने हैबिटेट के अंदर जो है वो रह सके। Feathers जो हमने कहा कि एक जो है स्ट्राइकिंग मॉडिफिकेशन है, एक्सीलेंट मॉडिफिकेशन है बर्ड्स में, ठीक है। अब ये जो barbs, डेवलपिंग barbs का जो मिलाप है, इन्होंने किसको प्रोड्यूस करना होता है, इन्होंने प्रोड्यूस करना होता है Feathers को, जो कि बिल्कुल प्लास्टिक की स्ट्रिप जैसे लगते हैं, ठीक है। डेवलपिंग बार्ब का जो मिलाप है उसकी मदद से क्या प्रोड्यूस होता है, Feathers प्रोड्यूस होते हैं। और ये जो Feathers हैं बिल्कुल प्लास्टिक की स्ट्रिप की तरह दिखती हैं। मिसाल के तौर पर जी ये जो क्रोन फेदर है ना, कल क्रिस्टी अरागरी के, ब्राज़ीलियन टुकान के, central tail feather, red bird of paradise के, ये अपनी ही इंपॉर्टेंस रखते हैं, ठीक है। और ये प्लास्टिक जो Feathers होते हैं ना बर्ड ऑफ पैराडाइज के केस में, उनका फंक्शन ये होता है कि उन्होंने कोर्टशिप डिस्प्ले करना होता है, कोर्टशिप को डिस्प्ले करना होता है। क्लियर है।
फ्यूजन ऑफ डेवलपिंग बार्ब किस किस में होती है? Cull crested aracari, Brazilian toucans, bird, red bird of paradise में। क्लियर है? और रेड बर्ड ऑफ पैराडाइज के केस में प्लास्टिक फेदर क्या हेल्प करते हैं? कोर्टशिप डिस्प्ले को हेल्प करते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग मजीद एग्जांपल लें सेडर वैक्सविंग की, तो नॉर्थ अमेरिका का जो साइडर वैक्सविंग है उसका नेम ही इस वजह से रख दिया गया था कि उसके पास wax like wing feather tips मौजूद थी और ये जो विंग फेदर टिप्स हैं ये फ्यूज्ड होकर ब्राइट रेड टर्मिनल barbs बना देती होती थी। क्या करती थी? Bright red terminal barbs. Clear है? अब ये जो vane शेप है डिस्प्ले Feathers की, उसका रेंज होता है लॉन्ग होती है। दूसरा ये कि pointed like that that rooster neck, जिस तरह से एक रोस्टर नेक की जो नेक होती है ना पॉइंटेड, बिल्कुल इस तरह से इनकी जो vane की जो शेप होती है ना वो पॉइंटेड होती है और लॉन्ग होती है। क्लियर है? हैकल्स की अगर हम लोग बात करें ना कि हैकल्स क्या है, तो ये बेसिकली ग्रुप है, ग्रुप ऑफ ग्रुप फेदर का है जो कि बैक और नेक के साइड पर मौजूद होता है। बैक पर भी और नेक के साइड पे भी क्या मौजूद होता है? Feathers का ग्रुप मौजूद होता है। और ये एक दूसरे लफ्जों में एक इरेक्टाइल प्लमेज है या हेयर है नेक के एरिया में। कुछ बर्ड्स के नेक के एरिया में हेयर्स या फिर इरेक्टाइल प्लमेज मौजूद होती है। क्लियर है कि हैकल्स क्या है? बेसिकली मैंने कहा कि जो डिस्प्ले फेदर की जो vane शेप होती है वो लॉन्ग होती है, पॉइंटेड होती है। और पॉइंटेड कैसे होती है? Just like a rooster neck, जिसको हम लोग हैकल्स का भी नाम देते हैं। और हैकल्स मैंने ये कहा इरेक्टाइल प्लमेज है या फिर हेयर स्ट्रक्चर है जो कि नेक एरिया में एग्जिस्ट करते हैं कुछ बर्ड्स और मैमल्स के। क्लियर? नेक्स्ट हम देखते हैं कि ये जो short and round like structure होता है ना, to short and round like those of the head feathers of small birds, कुछ स्मॉल बर्ड्स के हेड Feathers का जो जो स्ट्रक्चर होता है ना उसमें क्लोज स्पेसिंग होती है लार्ज barbs की, जिसमें जो है ना एक्स्ट्रा लॉन्ग कर्व्ड बार्बिसल्स होते हैं। और ये जो एक्स्ट्रा लॉन्ग कर्व्ड बार्बिसल्स हैं इन्होंने प्रोड्यूस करना होता है वाटर रिपेलेंट Feathers को, ठीक है, जिसकी एग्जांपल्स हमारे पास है पेट्रिल्स हैं, रेल्स हैं और डक्स हैं। पेट्रिल, रेल्स और डक क्या करते हैं, इनके पास वाटर रिपेलेंट Feathers मौजूद होते हैं। और ये वाटर रिपेलेंट Feathers क्यों मौजूद प्रोड्यूस होते हैं? क्योंकि इनकी कर्व्ड बार्बिसल्स होती हैं। कर्व्ड बार्बिसल्स का मतलब क्या होता है कि इनके पास लॉन्ग barbs हैं, क्या मौजूद है? लॉन्ग barbs में क्लोज स्पेसिंग है, जिसकी वजह से ये जो है वो वाटर रिपेलेंट Feathers जो है वो वाटर को रिपेल आसानी से कर सकते हैं। अगर हम लोग कन्वर्सली देखें तो अगर बार्बिसल्स का लॉस हो जाए कोमोरेंट्स में और इन हेनगन्स में, तो ये एक अडोप्टेशन है इनकी डाइविंग में। किसमें अडोप्टेशन है? डाइविंग में एक अडोप्टेशन है। यहाँ पे कर्व्ड बार्बिसल्स थे, ठीक है। कर्व्ड बार्बिसल इस वजह से आए कि इनके पास लॉन्ग barbs थे, ठीक है। लॉन्ग barbs से, कर्व्ड बार्बिसल्स से उन्होंने हेल्प किया वाटर रिपेलेंट Feathers में, जबकि इसके पास जो है वो बार्बिसल्स नहीं मौजूद, ठीक है। जब बार्बिसल्स नहीं मौजूद तो इनमें अडोप्टेशन आ जाएगी डाइविंग की, ठीक है। अब जो लॉस ऑफ बार्बिसल्स है ना वो अलो करते हैं वाटर को कि वो पेनिट्रेट हो सके प्लमेज के अंदर। यहाँ पे कर्व्ड थे बार्बिसल्स तो वाटर रिपेलेंट हुआ, ठीक है, जबकि यहाँ पर क्या है जी, लॉस ऑफ बार्बिसल के केस में क्या हुआ है, प्लमेज में वाटर क्या हुआ है वो दाखिल हो गया है, then soaking हुआ है, उसके बाद इसने रिड्यूस किया है बियोन्सी को। जब बियोन्सी रिड्यूस हो गई तो आसानी से इनमें क्या हो गई कि इन्होंने भी जो है अपने माहौल के मुताबिक अडोप्टेशन को इख्तियार कर लिया। बट रिक्वायरिंग एयर ड्राइंग, क्योंकि उनकी उनको हवा की ज़रूरत होती है जिसकी मदद से जो है ना प्लमेज को जो है वो ड्राई कर सकते हैं। क्लियर है, ये हो गया। कर्व्ड बार्बिसल्स के केस में हम लोगों ने देख लिया वाटर रिपेलेंट है, ठीक है, जबकि लूज ऑफ बार्बिसल्स में हम लोगों ने देखा कि पेनिट्रेशन है वाटर की, ठीक है, जबकि coiled barbules की केस में हम लोग देख रहे हैं कि बेली Feathers पर, बेली Feathers पर जो coiled barbules हैं उन्होंने क्या करना होता है, उन्होंने वाटर को ट्रांसपोर्ट करना होता है। क्या करना होता है, वाटर को ट्रांसपोर्ट करना होता है, जिसकी एग्जांपल है सैंड ग्रूस, जिसकी एग्जांपल है, क्या एग्जांपल है, सैंड ग्रूज। ये क्या है, एक बेसिकली स्ट्रक्चरल करैक्टरिस्टिक्स है जो कि फेवरेबल होती है ताकि जो है वो वाटर को अपटेक किया जा सके, वाटर को बहुत बड़ी क्वांटिटी में लाया जा सके। सैंड ग्रूस है ना, यानी कि वो ड्राई एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, ठीक है, जहाँ पर सैंड वगैरह मौजूद है, उनका हैबिटेट ही ऐसा है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके स्ट्रक्चर के मुताबिक ही जो है ना उनको उनके हैबिटेट में जो है ना वो रहने के काबिल कर दिया है। इनमें क्या आ गई है, coiled barbules आ गए हैं। किसी में बारबी-, बार्बिसल्स नहीं है, किसी में coiled barbules मौजूद हैं, और coiled barbules क्या कर रहे हैं, वाटर को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प कर रहे हैं। जब सैंडग्रूज में ये एबिलिटी है तो ये आसानी से जो है ना अपने वो, अ, जो न्यू बॉर्न यंग्स हैं उनको आसानी से जो है वो वाटर प्रोवाइड कर सकते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ये जो फीचर है वो असिस्ट करता है मेल स्पीशीज़ को कि वो एफर्ट कर सकें पानी को लाने के लिए फॉर their young.
क्लियर है? ये था बेसिकली सारा का सारा स्ट्रक्चर कि किस तरह से जो है वो काउंटर Feathers हैं, उनमें किस तरह से बार्बिसल्स हैं, तो नेक्स्ट किस तरह से स्ट्रक्चर जो है वो परफॉर्म होगा या फिर फंक्शन परफॉर्म होगा डिफरेंट बर्ड्स की स्पीशीज़ में। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में पूछेगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।